Hello friends, आज हम शुरू करने वाले हैं एक poem a tiger in the zoo, जिसके पोएट हैं लेस्ली नॉरिस। सो फ्रेंड्स, इस पोएम में एक चिड़ियाघर के टाइगर से एक जंगल में रहने वाले टाइगर का कंपैरिजन हुआ है। हम लोग इस पोएम में एक ज़ू में रहने वाले टाइगर और एक जंगल में रहने वाले टाइगर दोनों के बीच में फ़र्क देखेंगे कि कैसे एक चिड़ियाघर के टाइगर से उसकी सारी फ्रीडम्स उससे छीन ली गई हैं, उसका जो नेचुरल हैबिटेट है उससे छीन लिया गया है। तो चलिए पोएम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट स्टैंजा में एक चिड़ियाघर के टाइगर के बारे में बात की गई है कि एक चिड़ियाघर का टाइगर अपनी चमकदार धारियों के साथ चल रहा है। वो अपने पिंजरे में चुपचाप अपने गुस्से को काबू किए हुए चल रहा है। कहने का मतलब यह है कि चिड़ियाघर का जो टाइगर है उसके पास अपनी चमकदार धारियाँ, नुकीले पंजे होने के बावजूद भी वो शांत है। उसके हाथ में कुछ नहीं है सिवाय अपने क्रोध को दबाए रखने के। सो फ्रेंड्स, सेकेंड स्टैंजा में एक जंगल के टाइगर के बारे में बात की गई है कि कैसे एक जंगल का टाइगर एक पेड़ के पीछे छिपकर या लंबी घास के पीछे छिपकर या पानी के किनारे छिपकर अपने शिकार मोटे हिरन का इंतज़ार करता है। सो फ्रेंड्स, थर्ड स्टैंजा में भी एक जंगल के टाइगर के बारे में बात की गई है कि कैसे एक जंगल का टाइगर जो जंगल के पास में जो घर होते हैं, गांव होते हैं, उनके आसपास जाने के लिए वो स्वतंत्र है और वो अपने सफ़ेद दांत, अपने पंजों से लोगों में दहशत फैलाए हुए रखता है। कहने का मतलब यह है कि जो जंगल का टाइगर है वो जंगल के किनारे जो गांव है उनके पास जाने के लिए वो स्वतंत्र है, वो कभी भी जा सकता है और उसके वहां जाने से लोगों में दहशत बैठ जाती है। फिर फ्रेंड्स, फोर्थ स्टैंजा में ज़ू के टाइगर के बारे में बात की गई है कि एक चिड़ियाघर का टाइगर अपने पिंजरे में बंद है, उनकी मजबूत और ताकतवर सलाखों के पीछे वो बंद है। वह आने जाने वाले यात्रियों को नज़रअंदाज करते हुए अपने पिंजरे की लंबाई नाप रहा है। मतलब पिंजरे में बंद टाइगर चुपचाप घूमने के अलावा कुछ नहीं कर सकता। उसकी ताकत, उसकी मजबूती सब पिंजरे में कैद है। Then friends, fifth stanza में एक ज़ू के टाइगर के बारे में बात की गई है, एक चिड़ियाघर के टाइगर के बारे में बात की गई है कि कैसे एक चिड़ियाघर का टाइगर रात में सिर्फ पेट्रोलिंग कार्स की सायरन्स की आवाज़ ही सुनाई देती है, यानी कि वहाँ पर जो गाड़ियाँ घूमने के लिए आती हैं, उनकी निगरानी करने के लिए आती हैं, सिर्फ उनकी ही आवाज़ें उसे सुनाई देती हैं और वो अपनी चमकदार आँखों से चमकदार स्टार्स को घूरता रहता है। कहने का मतलब यह है कि जो चिड़ियाघर का टाइगर है उसे सिर्फ वहाँ घूमती हुई गाड़ियों की आवाज़ ही सुनाई देती है, किसी पशु पक्षी की आवाज़ उसे सुनाई नहीं देती और उसे केवल स्टार्स ही दिखाई देते हैं, उसे कोई जानवर, पेड़ पौधे नहीं दिखाई देते और वो उन स्टार्स को घूरता रहता है, अपने जंगल के दिनों के बारे में याद करता रहता है।
और सोचता है कि काश वो वहाँ पर जा पाता। वो फ्री नहीं है, वो कहीं जा नहीं सकता, उसके हाथ में कुछ नहीं है और उसका फ्रीडम उससे छीन लिया गया है। वो घर को कितना मिस करता है, फॉरेस्ट को कितना मिस करता है।